हेलो गाइस, मैं कुमार नीरज स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। गाइस, जैसा कि मैंने कहा था कि पिछला लेक्चर में कि मैं आपके लिए नया पार्ट लेकर के आऊँगा, तो बिल्कुल वो घड़ी आ गई है। तो आज के पार्ट में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि जीएसटी कैसे इनेबल करेंगे जब कंपनी क्रिएट करते हैं, है ना। क्योंकि इससे पहले जो वीडियो आपको मैंने पार्ट बाय पार्ट दिखाया था उसमें एक तरह से मानिए तो एक रिटेल इनवॉइस कट रहा था, मतलब उसमें जीएसटी का कोई जिक्र ही नहीं था। लेकिन जब जीएसटी का जिक्र आएगा तो जीएसटी के सारे सेटिंग को इनेबल करना होता है, ठीक है। तो आज मैं बारी बारी से बताऊँगा कि जीएसटी के सेटिंग को किस तरीका से इनेबल करेंगे कंपनी क्रिएशन के समय, ठीक है। तो अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो रेगुलर आने वाला है, क्योंकि सारी वीडियो अब जीएसटी से ही रिलेटेड ही होने वाली है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं वीडियो को। तो गाइज यहाँ पे आपको टैली खोल लेना है। टैली खोलने के बाद कंपनी createcompany में क्लिक करना है, ठीक है। createcompany आपको दिख रहा होगा, इंटर कीजिएगा इस पर, ठीक है। इसको खोल देने के बाद इसमें आपको क्या करना है, पाथ पूछता है ऊपर में, तो पाथ आपका पहले से प्री डिफाइंड होता है, अब आपको चेंज करने का इच्छा होगा तो कर भी सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद कंपनी नेम आपको देना है, ठीक है। कंपनी नेम देने के लिए आपको कोई भी नाम अपना सोच लीजिएगा, जैसे कि मुझे इसमें मोबाइल के रिगार्डिंग बनाना है item, ठीक है ना। तो मोबाइल के रिगार्डिंग बनाना है तो मोबाइल का ही इसमें जिक्र होना चाहिए, यानी कि कंपनी का नाम भी मोबाइल के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए, ठीक है। तो मैं दे देता हूँ यहाँ पे digital mobile, digital mobile, clear, digital mobile हो गया। एंटर करके आगे आइएगा। मेलिंग नेम आपका यही रहेगा। अगर कुछ भी आपका एड्रेस होगा तो आप डाल दीजिएगा। मेरा मुजफ्फरपुर है, मैं मुजफ्फरपुर डाल देता हूँ, ठीक है। इंटर करके आपको नीचे आना है। और भी एड्रेस अगर आपको लिखना है इसमें डिटेल में तो एड्रेस आपको डिटेल में लिख सकते हैं इस पर, ठीक है। इंटर करके नीचे आइएगा। जो भी आपका स्टेट होगा, मेरा बिहार है तो मैं बिहार ले लेता हूँ, आपका जो होगा आप ले लीजिएगा, ठीक है। इंटर करके नीचे आइएगा। पिन कोड होगा जो भी वो ले लीजिएगा। मेरा eight four two zero zero two है, मैं ये पिन कोड ले लिया। इंटर करके आपका जो भी मोबाइल नंबर वगैरह है वो डाल दीजिएगा। जो भी मेल है, जो भी आपका वेबसाइट है वो सारा यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे मेरा 2N Creations है तो मैं 2N Creation यहाँ डाल सकता हूँ, ठीक है ना। अपने वेबसाइट के अकॉर्डिंग यहाँ डालता हूँ 2N creation, 2N creations, ठीक है, यहाँ डाल दिया। एंटर करके आगे बढ़िएगा। यहाँ पे आपको पूछता है फिनेंशियल ईयर, जो मैंने पहला पार्ट में जिक्र किया है सेम टू सेम उसी तरह है ये भी, लेकिन GST Enable होगा इसमें, ठीक है। इसलिए सेम टू सेम नहीं कहिए क्योंकि इसमें नया चीज़ इनेबल होने वाला है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल ही रहेगा, परफेक्ट है। बुक बिगिनिंग करेंगे हम लोग 1 अप्रैल को ही, ये भी सही है। इंटर करके आगे बढ़ना है। इंडियन करेंसी का जो सिंबल होता है वो यही होता है, परफेक्ट है। फॉर्मल नेम में बात कर ले तो आईएनआर ही होता है, ये भी ठीक है।
ये इसको नो ही रहने दीजिएगा, स्पेस के लिए यस रखिएगा। यहाँ पे बिटवीन है अमाउंट के बीच में जो सिंबॉलिक होता है ना उसके लिए यूज़ करता है ये। अब बात कर ले आगे की, तो आपका अमाउंट मिलियन में शो कराना होगा तो उसको यस कर लीजिएगा, मिलियन में नहीं कराना होगा नो ही रहने दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ डेसिमल कितना के बाद लगेगा तो दो डिजिट के बाद लग जाएगा, तो यहाँ पे लगा हुआ है ऑटोमेटिक। और डेसिमल के बाद का जो वैल्यू होगा उसको पैसा हम लोग काउंट करेंगे, क्योंकि डेसिमल से पहले वाले को रुपी काउंट करते हैं, इसके लिए ये दिया गया है, ठीक है। Number of decimal placed in word, यहाँ पे भी वर्ड में भी आपका टू पे ही डेसिमल प्लेस्ड होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको परफेक्ट है, इंटर करके आपको एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ एक्सेप्ट पूछ रहा है, इंटर कीजिएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा, क्लियर। यहाँ से जब एक्सेप्ट हो जाएगा तब आप आओगे जीएसटी वाले ऑप्शन के अंदर, ठीक है। देखिए आप आ गए यहाँ पे जीएसटी वाले ऑप्शन के अंदर। यहाँ से आपको है ना ये जो ऑप्शन दिख रहा है ना, ये यहाँ पे आपका नो रहता है, ठीक है। नो रहेगा तो कुछ छोटा सा पेज खुलेगा, ऐसा पेज खुलेगा, लेकिन आपको और बड़ा पेज खोलना है तो यहाँ पे इसको नो को आप क्या कीजिए, यस कर दीजिए, ठीक है, और एंटर कर दीजिए। देखिए पेज बड़ा खुल गया। अब इसी पेज में हम लोगों को ना सेटिंग करनी है, क्या क्या, तो देख लीजिए। और भी फीचर्स खोलना है तो यहाँ भी आप यस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे भी यस कीजिएगा तो और बड़ा पेज होगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कहा अकाउंटिंग जो ऑप्शन है आपका उसको यस रखिएगा, ठीक है। इनेबल बिल वाइज एंट्री उसको भी यस रखिएगा। इनेबल कॉस्ट सेंटर इसको नो रखिएगा, ठीक है। Then आप नीचे इंटर करके आइएगा। यहाँ जो आपको लिख रहा है ना इन्वेंट्री के लिए, यहाँ पे तो कैश जो भी बिलिंग होता है ना, ए, मतलब कैश बेसिस पे उसको अकाउंटिंग कहते हैं, ठीक है। यानी कि लेकिन हम बात कर ले कि Stock बेसिस पे जो भी चीज़ होगा उसको इन्वेंट्री कहते हैं, ठीक है। तो मेन इन्वेंट्री जो होता है आपका मेंटेन जो करना होता है उसके लिए पूछ रहा है कि इन्वेंट्री मेंटेन कीजिएगा इसमें, तो बिल्कुल करेंगे, यस कीजिएगा इसको भी, ठीक है। इंटीग्रेटेड अकाउंट विथ इन्वेंट्री करना है, मतलब अकाउंटिंग के साथ साथ इन्वेंट्री का भी item इसमें आप मर्ज करोगे, जोड़ोगे तो बिल्कुल, तो यहाँ भी यस कर लेना है आपको ये ऑप्शन को, ठीक है ना। उसके बाद बात कर ले तो यहाँ पे enable multiple price level, multiple price level अगर आपको रखने का इच्छा होगा तो इसको भी आप यस कर दीजिएगा, मल्टीपल प्राइस रहेगा इसमें भी, ठीक है, यस कर दिया। उसके बाद इनेबल बैचेज, इसको नो रहने दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्काउंट के लिए अगर कॉलम आपको एक्स्ट्रा चाहिए तो यहाँ पे यस कर सकते हैं, ठीक है। डिस्काउंट जब भी हम लोग देंगे तो क्योंकि पिछला बिल में डिस्काउंट करना आपको सिखाया था, इस बिल में भी दिखाएंगे लेकिन विद जीएसटी दिखाएंगे, है ना। तो यहाँ पे आपको यस करके चलना है, क्लियर। और इसको आप नो ही रहने दीजिएगा, आगे बढ़िएगा। अब बात कर ले तो जीएसटी की, तो यही मेन फिगर है जीएसटी का, जो यहाँ से इनेबल होगा तभी आपके कंपनी के अंदर जीएसटी नंबर डालने को ये कहेगा, ठीक है। तो आपके पास एक जीएसटी नंबर भी होना चाहिए, ठीक है। तो नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी आप क्रिएट कर लीजिएगा या गूगल से किसी का जीएसटी कॉपी कर लीजिएगा, वहाँ से यहाँ आप लगा सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ बात कर ले तो जीएसटी के लिए यस कर दीजिएगा सेटिंग को, जैसे ही यस कीजिएगा तो आपको एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा।
ये जो बॉक्स आपका अपीयर हुआ है, ये डायलॉग बॉक्स, इसी में आपको फॉर्म फिलअप करना है इसका पूरा प्रॉपर। तो पहला में स्टेट पूछ रहा है, बिहार दे दीजिएगा। और रेगुलर और कंपोजिशन मैंने दो चीज़ आपको बताया था कि रेगुलर कहते हैं मंथली जो टैक्स फाइलिंग करता है उसके लिए रेगुलर हो गया, ठीक है। लेकिन कंपोजिशन बात कर ले तो क्वार्टरली होता है, यानी तीन तीन महीने पे होता है, साल में चार बार, क्लियर ना। तो आपको रेगुलर देना है तो रेगुलर मैं रेगुलर ही दूंगा, इंटर करूंगा रेगुलर। और यहाँ पे आपका जो है ना ये नो ही रहेगा ऑप्शन, एस एस जो आपका अदर टेरिटरी है इसमें आपका नो ही रहेगा। यहाँ पे बात कर ले नीचे जीएसटी एप्लीकेबल फ्रॉम, तो यहाँ कब से होगा, एक अप्रैल से ही होगा, क्योंकि एक अप्रैल से कंपनी को हम स्टार्ट कर रहे हैं तो यहीं से जीएसटी भी काउंट होना चाहिए। जब से आपका बिजनेस स्टार्ट होगा तब से जीएसटी भी काउंट होता है, क्लियर ना। उसके बाद यहाँ क्या करना है, एंटर करके नीचे आना है, ठीक है। नीचे आके यहाँ पे आपको देखना है जीएसटी नंबर जो भी होगा आप डाल सकते हो। तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो आप गूगल से निकाल लीजिए कोई भी जीएसटी नंबर, ठीक है। जैसे मैं निकाल लेता हूँ कोई भी जीएसटी नंबर, ठीक है। यहाँ सर्च कर लीजिएगा जीएसटी नंबर, क्लियर। गूगल पे बहुत सारे जीएसटी नंबर होते हैं, यहाँ से आपको कोई भी एक जीएसटी नंबर अपने लिए निकाल लेना है। अगर आपको लगता है कि आप अपने से लिख सकते हैं जीएसटी नंबर तो आप लिख दीजिएगा, और नहीं लिख सकते हैं तो कहीं से भी आप एक जीएसटी नंबर कॉपी कर लीजिए। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे जीएसटी नंबर है ना बहुत सारा, तो मैं यहाँ से एक जीएसटी नंबर कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए आसाम के लिए, यहाँ बिहार के लिए है ना, ये इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, तो ये जीएसटी नंबर हो जाएगा। कॉपी कर लिया यहाँ से, ठीक है, कंट्रोल सी कॉपी किया, देन आपको आ जाना है टैली में, और टैली में अपना यहाँ पे आप जीएसटी को पेस्ट कर दीजिए। आ गया जीएसटी नंबर, यहाँ से एंटर करके आप नीचे आ जाओ, ठीक है। अब जीएसटी नंबर भी हो गया मेरे पास। अब बात कर ले तो रेगुलर वाले को मैंने कहा मंथली होता है और कंपोजिशन वाले को क्वार्टरली, तो मुझे मंथली देना है क्योंकि मैं रेगुलर सेलेक्ट किया हूँ, है ना। तो मंथली पे एंटर कर दीजिएगा, क्लियर। अब एंटर कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे पूछ रहा है ना आप जीएसटी डिटेल को सेट करना चाहते हैं, तो बिल्कुल भाई साहब जीएसटी इनेबल कर रहे हैं तो डिटेल को क्यों नहीं सेट करेंगे, तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको यस कर देना है, एंटर कीजिएगा, ठीक है। जैसे ही एंटर कीजिएगा ना तो आपको ऐसा इंटरफेस खुलेगा, देख लीजिए, ठीक है। अगर ऐसा इंटरफेस नहीं खुलता है तो आपके पास F twelve function button twelve होगा, उसको अगर प्रेस कीजिएगा, देख लीजिए ये एफ ट्वेल्व मैंने प्रेस किया फंक्शन बटन ट्वेल्व, तो ये ऑप्शन आपको इनेबल होगा, ठीक है। इसमें ये जो दिख रहा है ना कॉन्फ़िगर में पहला option allow H S N code या सैक डिटेल, इसको यस रखिएगा तो ऑटोमेटिक आपका जो डायलॉग बॉक्स जो पहले दिखा है आपको, ये बड़ा सा डायलॉग बॉक्स जिसमें जीएसटी स्टेट सेंट्रल दिखा है, उस ऑप्शन को इनेबल करने के लिए है ये, ठीक है ना। तो यहाँ से यस कर दीजिएगा, यस करके आप एंटर कीजिएगा, ठीक है। इसमें कुछ भी नहीं करना है, दूसरा वाले पहला ऑप्शन को खाली यस कीजिएगा। देन नीचे बात कर ले तो इसको भी नो ही रहने देना है, उसको भी नो ही रहने दीजिएगा। ये जो टाइप है ना इसको यस कर लीजिएगा, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन जब यस रहेगा तो ये जो लिस्ट आपको दिख रहा है इतना बड़ा खुला हुआ, ये डिस्क्रिप्शन के साथ, इसी कारण से दिखता है। जब नहीं दिखेगा, मान लीजिए छोटा डिटेल आपको खुले यहाँ से, तो एफ ट्वेल्व करके वो दोनों ऑप्शन को ऑन कर लेना है, ठीक है ना, बता दिया, क्लियर। अब यहाँ बात कर ले तो मोबाइल की ये मैं कंपनी क्रिएट कर रहा हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में क्या होना चाहिए और एच एन एस नंबर कहाँ से लाएंगे हम, तो बिल्कुल बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, मैं दिखा देता हूँ कैसे आएगा एच एन एस कोई भी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। तो आप सबसे पहले ये गवर्नमेंटल साइट है गुड्स एंड सर्विस टैक्स का, देख लीजिए ये गुड्स एंड सर्विस टैक्स का गवर्नमेंटल साइट है। इस पर आपको क्या करना है, इस पर आ जाइएगा G S T dot G O V dot in ये सर्च कर लीजिएगा गूगल पे और इसके मेन होम पेज के नीचे यहाँ बगल में देखिएगा सर्विसेज का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो यूज़र सर्विसेज यहाँ दिख रहा होगा। यूज़र सर्विसेज के नीचे देखिए यहाँ पे सर्च एस एन एस नंबर है ना, एच एन एस नंबर जो है आपका, इसको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो भी प्रोडक्ट है आपका उसको सर्च करना है। तो आपको एक कोड मिल जाएगा जो आपको वहाँ पे फॉर्म में भरना था। यहाँ पे जो फॉर्म में आपको भरना है ना, इस कोड, इसी में कोड लिखना है आपको। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखना है जो भी प्रोडक्ट है उसके रिगार्डिंग, और यहाँ पे आपको कोड लिखना है। तो कोड कहाँ से लाओगे, इसके लिए मैं बताया कि यहाँ पे आकर के आपको सर्च करना है। जैसे मैं मोबाइल बेचूंगा इसमें, है ना, तो मोबाइल के अकॉर्डिंग है तो मोबाइल फ़ोन लिख देते हैं। यहाँ पे फ़ोन आ जाएगा तो भी आ जाएगा। फ़ोन लिख करके मैं आपको दिखाता हूँ सर्च करके कि अगर फ़ोन के रिगार्डिंग कोई कोड होगा तो कैसा होगा, देख लीजिए। ठीक है, इंटर कीजिएगा लिख करके फ़ोन, तो यहाँ आपको नीचे में एक सर्च करके दे देगा कि ये मोबाइल फ़ोन किस कैटेगरी में आता है। ठीक है, यहाँ पे मैंने सर्च किया, देख लीजिए ये कोड आ गया ना, एच एस एन कोड आपका जो है मोबाइल फ़ोन के रिगार्डिंग। देखिए डिस्क्रिप्शन में यही item आएगा, यहाँ से डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लीजिए, यहाँ से कोड कॉपी कर लीजिए। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन सबसे पहले कॉपी करते हैं, यह डिस्क्रिप्शन होगा, कंट्रोल सी कर लीजिए और देन आ जाइए आप इसके डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पे कंट्रोल बी कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन भी आ गया। देन बात कर ले तो मुझे अब क्या चाहिए, कोड चाहिए, तो ये ये कोड रहा मोबाइल के रिगार्डिंग, इसको कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे आइए टैली में अपने और यहाँ पे आके पेस्ट कर दीजिए। कोई भी प्रोडक्ट आपको सर्च करना हो ना, कोई भी चीज़, जैसा आपका दुकान है, जो भी प्रोडक्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आके सर्च कीजिएगा, आपको कोड भी मिलेगा, डिस्क्रिप्शन भी मिलेगा। ठीक है, मैं यहाँ पे डाल दिया, ठीक है ना, यहाँ पे कोड भी हो गया, डिस्क्रिप्शन भी हो गया। अब इंटर करके आप नीचे आ जाइए, नीचे आइएगा तो यहाँ पे आपको आना है टैक्सेबल में, क्योंकि टैक्स लगाना है ना हम लोग को, नील मतलब जीरो, ठीक है, याद रखिएगा अननोन नहीं करना है। टैक्सेबल बना रहे हैं तो टैक्सेबल पूरा प्रॉपर वे में भरिएगा, टैक्सेबल को इनेबल कीजिए, ठीक है, टैक्सेबल आ गया। देन बात कर ले परसेंटेज की, तो मोबाइल में कितना परसेंट होता है ये आपको अगर नहीं पता है तो इसके लिए भी गूगल कर लीजिए, ठीक है, मुझे पता है, मैं आपके लिए गूगल कर दे रहा हूँ, ठीक है, एटीन परसेंट होता है, लेकिन मैं दिखाता हूँ आपको मोबाइल में जीएसटी पता करना तो कैसे होगा, ठीक है। तो मोबाइल लिख दीजिए और जीएसटी लिख दीजिए, GST rate, clear, mobile GST rate enter कीजिएगा। जैसे ही इंटर कीजिएगा तो आपको गूगल बताएगा कि मोबाइल में कितना टैक्स होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा ऊपर लिख देगा, देखिए एटीन परसेंट कितना होता है, मैंने बोला था ना आपको एटीन परसेंट होता है। तो यहाँ पर एटीन परसेंट आपको लगा देना है अपने टैली के अंदर, ठीक है ना। जो भी प्रोडक्ट होगा आप ऐसे ही सर्च कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि आपका कपड़ा का दुकान है तो क्लॉथ जीएसटी रेट सीधे सर्च कीजिए, आपको बता देगा क्लॉथ में कितना लगता है ना परसेंटेज। अब यहाँ बात कर ले तो इस परसेंटेज को हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है, ठीक है ना। इंटीग्रेटेड टैक्स में लिख देना है कि अठारह परसेंट मोबाइल में जाता है, इंटर कीजिएगा नाइन परसेंट सेंटर के लिए और नाइन परसेंट स्टेट के लिए जाता है। मैं जो बताया था आपको पिछला वीडियो में कि हम लोग जब भी टैक्स फाइलिंग करते हैं तो लोकल और इंटर स्टेट देख करके करते हैं ना, तो इंटर स्टेट और लोकल के बीच में आपको बहुत सारा चीज़ बताया था। अगर डाउट होगा उसमें तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको फिर से दोबारा बताऊंगा कि इंटीग्रेटेड और लोकल में क्या फ़र्क था, है ना। चलिए यहाँ पे हो गया, बहुत आसान था। यहाँ पे आपको क्या करना है, इंटर करके नीचे आना है, ठीक है। दोनों में नाइन परसेंट ऑटोमेटिक ले लेगा ये, ठीक है। यहाँ केस वाले में नहीं भरना है क्योंकि केस वाला जो होता है ना इनकम टैक्स फाइलिंग के लिए होता है, यानी कि हम लोग यहाँ पे sale टैक्स वाला काम कर रहे हैं, तो एक तरह से प्रोडक्ट बेचने का, purchase करने का, यही दो काम हो रहा है ना। यहाँ पे जब भी इनकम टैक्स वाला बात होगा ना तब केस में आप परसेंटेज लगा सकते हो, क्लियर ना। यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा, एंटर करके एक्सेप्ट कीजिएगा। Then यहाँ पे पूछेगा इनेबल टैक्स लायबिलिटी और एडवांटेज रिसीप्ट्स, अगर आपको यस करने का इच्छा है तो यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल करने की इसको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लायबिलिटी वगैरह के लिए आपको रहने दीजिएगा, कुछ भी नहीं कीजिएगा। ये क्लासिफिकेशन पूछ रहा है, यहाँ से आप यस कर दीजिए क्लासिफिकेशन के लिए, ठीक है। अलग दिखाएगा क्लासीफाई करके आपको जीएसटी सब बाइफर्केशन करके आपको दिखाता है डिटेल में, ठीक है, जब आप टैक्स को देखना चाहिएगा अपने टैली के अंदर, क्लियर। यहाँ से एंटर करके आपको नीचे आना है, एंटर करते रहिएगा, ठीक है। बाकी कोई भी ऑप्शन में कुछ भी करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बाकी सब परफेक्ट है आपका, ठीक है। इंटर कीजिएगा, इंटर करके यहाँ पे जो आपसे पूछ रहा है कि limit includes, threshold limit include जो पूछ रहा है ना, इसमें इनवॉइस वैल्यू के लिए पूछ रहा है, टैक्सेबल की वैल्यू के लिए पूछ रहा है। अगर आपका गुड्स प्रोडक्ट वैल्यू आप बेच रहे हो इसमें, है ना, तो इसमें क्या कर सकते हैं, आप कह सकते हैं कि टैक्सेबल गुड्स वैल्यू आप ले लो इसमें, ठीक है। या फिर आप बोल, बोलना चाहे तो इनवॉइस वैल्यू भी आप कह सकते हैं, इनवॉइस वैल्यू भी परफेक्ट है, रहने दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें लिमिट पूछ रहा है तो लिमिट में आपको मन है तो रहने लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, जो भी आपका इच्छा है कर सकते हैं। तो मैं पचास हज़ार रहने देता हूँ इसको, ठीक है ना। इंटर करके आगे बढ़ना आपको, ठीक है। इंटीग्रेटर इसमें ऑप्शन में यस ही रहने दीजिएगा, इसको नो करने की जरूरत नहीं है। ये भी, ये जो अमाउंट डाला हुआ है बिल्कुल परफेक्ट ऐसे ही रहने दीजिएगा, ठीक है। आपको नहीं रखना का हो तो दोनों को जीरो कर सकते हैं अमाउंट को, ठीक है ना। यहाँ से एंटर करते हुए आपको नीचे आना है, एक्सेप्ट करना है इसको, ठीक है। नीचे एक्सेप्टेंस पूछता है आपसे, देख लीजिए, ये पूछ रहा है ना नीचे एक्सेप्टेंस, तो यहाँ से आपको एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है। एंटर कीजिएगा, ये एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। जब एक्सेप्ट करेगा तो इस पेज पे ये आ जाएगा टीडीएस वाले पेज पे। तो टीडीएस वाले पेज पे तो आपको कुछ करना है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कुछ नहीं करना है तो इसको नो ही रहने दीजिएगा, नो इंटर कीजिएगा, इसको भी नो ही रहने दीजिएगा, इंटर कीजिएगा, ठीक है। और बात करें enable browser access for report, इसको यस रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। Enable Tally net services, Tally net services को अभी नो ही रहने दीजिए कि कुछ भी अभी टैली नेट से हम लोगों को अभी काम नहीं लेना है फिलहाल, क्योंकि अभी हम लोग का प्रिपरेशन चल रहा है क्या नहीं, यानी कि अभी समझ लीजिए तो एक तरह से ट्रेनिंग चल रहा है, इसमें अभी टैली नेट की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे आप इंटर करिएगा, देन इनेबल मल्टीपल एड्रेस, यहाँ नो ही रहने दीजिएगा। मार्क मॉडिफाई वाउचर, इसको भी नो ही रहने दीजिएगा, ठीक है। इंटर कीजिएगा और एक्सेप्टेंस पूछ रहा है, इंटर करके एक्सेप्ट कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरीका से आपका gssttally वाला कंपनी क्रिएट हो गया विथ जीएसटी नेम और with GST number with GST percentage, है ना। ये सारा चीज़ कैसे एच एन एस कोड को सर्च करके हम लोग इसमें अप्लाई करते हैं, ठीक है, वो सारा चीज़ मैंने जिक्र किया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि आने वाला वीडियोस जो कि पार्ट 14 होगा उसमें बहुत बेहतरीन टॉपिक का जिक्र होगा। इसलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।